वंदे मातरम बाल दोस्तों, आज हम जरा मुस्कुराइए चुटकुले की स्वाध्याय पोथी पढ़ेंगे। तो स्वाध्याय पोथी का पहला प्रश्न है, प्रश्नों के उत्तर के लिए उचित विकल्प चुनकर विकल्प का क्रम चौरस में लिखिए। तो पहला है, सोनू दीवार पर क्या ठोक रहा था? तो सोनू दीवार पर कील ठोक रहा था, बी। दूसरा, मुन्ना कितने बजे तक पढ़ाई करता है? तो मुन्ना डेढ़ बजे तक पढ़ाई करता है, डी। तीसरा, डब्बू किस विषय में फेल हो गया था? तो डब्बू इतिहास में फेल हो गया था, सी। चौथू, आदमी कहाँ जा रहा है? तो आदमी डाक खाने जा रहा है, ए। प्रश्न नंबर दो, कोष्टक में से उचित शब्द चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो पहला, तुम मुझे खाली जगह क्यों नहीं देते? तो तुम मुझे किराया क्यों नहीं देते? दूसरा, सोनू का खाली जगह फट गया, तो सोनू का सिर फट गया। तीसरा, वह कितना भूखा है, खाली जगह भी खा जाता है। वह कितना भूखा है, कागज पत्र भी खा जाता है। चौथा, कभी खाली जगह का भी इस्तेमाल कर लिया कर, कभी खोपड़ी का भी इस्तेमाल कर लिया कर। आगे प्रश्न नंबर तीन, निम्नलिखित विधानों के सामने सही और गलत के सामने गलत का चिन्ह कीजिए। तो पहला है, सोनू का हाथ टूट गया था, तो गलत। दूसरा, आदमी ने सोनू को खोपड़ी का इस्तेमाल करने को कहा, सही। तीसरा, डब्बू अंग्रेजी में फेल हो गया था, तो गलत। चौथा, रात के 11 बजे मोहल्ले की लाइट चली गई थी, सही। चौथा प्रश्न, निम्नलिखित शब्दों के विरुद्धार्थी शब्द लिखिए। पहला, मालिक तो नौकर, ऊंचा नीचा, सफल असफल, रात दिन, जन्म मृत्यु, आज कल। प्रश्न नंबर पाँच, रेखांकित शब्दों के लिंग बदलकर वाक्य फिर से लिखिए। तो पहला है, पंडित रामायण सुनाने लगे, तो लिंग बदलकर वाक्य फिर से लिखना है। तो पंडिताइन रामायण सुनाने लगी। दूसरा, मेरे दादाजी यात्रा पर गए हैं, मेरी दादी जी यात्रा पर गई है।
आगे, लेखक कहानी लिख रहा है, लेखिका कहानी लिख रही है। चौथा, जंगल में शेर दहाड़ रहा है, जंगल में शेरनी दहाड़ रही है। पांचवा, सेठ दुकान में बैठे हैं, सेठानी दुकान में बैठी है। अध्यापक पढ़ रहे हैं, अध्यापिका पढ़ रही है। छठू, निम्नलिखित कहावतों के अर्थ लिखिए। तो पहली कहावत है अकल बढ़िया भैंस, तो उसका अर्थ है शरीर बड़ा होने की अपेक्षा अक्ल बड़ी होती है। दूसरा, आसमान से गिरा खजूर में अटका, एक के बाद एक विपत्ति में फंसना। तीसरा, जो गरजते हैं वो बरसते नहीं, जो डींग मारते हैं वे काम नहीं कर सकते। चौथा, जैसी करनी वैसी भरनी, जो जैसा करते हैं उसके उसके अनुसार फल भुगतना पड़ता है। पांचवा, आए थे हरिभजन को ओटने लगे कपास, अच्छा काम छोड़कर महत्वहीन काम में लग जाना। आगे का प्रश्न, प्रश्न नंबर साठ, निम्नलिखित मुहावरों के अर्थ देकर वाक्यों में प्रयोग कीजिए। तो पहला, आंखों का तारा तो बहुत प्यारा, तो उसका वाक्य है रमेश सबकी आंखों का तारा है। दूसरा, कमर कसना यानी कि खूब मेहनत करना, परीक्षा में प्रथम स्थान प्राप्त करने के लिए उसने अपनी कमर कस ली। तीसरा, ईद का चांद होना यानी कि दुर्लभ होना, हमारे जीवन में मुश्किलें आते ही स्वार्थी मित्र ईंट के चांद बन जाते हैं। आस्तीन का साफ होना यानी कि विश्वघाती, हम विश्वासघाती। हमें सदैव ऐसे लोगों से बचते रहना चाहिए जो आस्तीन के सांप होते हैं। आस्तीन का सांप होना यानी कि विश्वासघाती होना। आग बबूला होना यानी कि बहुत क्रोधित होना। नौकर से गुलदस्ता टूट जाने पर मालकिन आग बबूला हो गई। प्रश्न नंबर आठ, उदाहरण के अनुसार शब्द का चार चार वाक्य में प्रयोग कीजिए। उदाहरण दिया है, ऐसे हमें शब्द का वाक्य में प्रयोग करना है। तो पहला, घर में घर, उदाहरण दिया है घर, मेरा घर भावनगर में है, मुझे अपना घर पसंद है, मेरा घर बहुत सुंदर है, मैं अपना घर साफ रखता हूँ। वैसे शब्द दिए गए हैं, उसके हमें वाक्य बनाने है। तो पहला है बाग, मेरे घर के पास बाग है, बाग में सुंदर फूल खिलते है। मैं रोज बाग में जाता हूँ। दूसरा, मित्र। मेरे तीन मित्र है। हमें सदैव अपने मित्र की मदद करनी चाहिए। मित्र हमें सदैव सच्ची सलाह देते हैं। तीसरा, नदी। हमारे गांव में नदी बहती है। नाव नदी में तैरती है। नदी का पानी खेती के काम में आता है। चौथा, कहानी। कहानी में अच्छी कहानी हमें अच्छी बातें सिखाती है। दयालु शिकारी की कहानी अच्छी है। हंस और कछुए की कहानी प्रचलित है। प्रश्न नंबर नौ, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में लिखिए। पहला, किराएदार ने मकान मालिक को क्या कहा? तो किराएदार ने मकान मालिक से कहा कि आप ही ने तो कहा था कि इसे अपना ही घर समझना। दूसरा, सोनू डॉक्टर को क्या उत्तर देता है? तो सोनू उत्तर देता है कि मैं पत्थर से कील ठोक रहा था। एक आदमी ने मुझसे कहा कि कभी खोपड़ी का भी इस्तेमाल कर लिया करो। तीसरा प्रश्न, डब्बू इतिहास में क्यों फेल हो गया? तो क्योंकि सभी प्रश्न उस समय के थे जब वह पैदा भी नहीं हुआ था। प्रश्न नंबर चार, पिताजी ने मुन्ना को शाबाशी क्यों दी? तो मुन्ना रात को देर तक पढ़ाई कर रहा था, इसीलिए पिताजी ने मुन्ना को शाबाशी दी। पांचवा प्रश्न, मुन्ना को लाइट जाने का पता क्यों नहीं चला? तो मुन्ना पढ़ाई में मग्न था, इसीलिए लाइट जाने का पता नहीं चला। आगे का प्रश्न, प्रश्न नंबर दस, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दो तीन वाक्य में लिखिए। पहला, सोनू का सिर कैसे फट गया? तो सोनू पत्थर से खील ठोक रहा था। उस समय एक आदमी ने सोनू से कहा कि कभी तो अपनी खोपड़ी का इस्तेमाल कर लिया कर। तब कील ठोकने के लिए सोनू ने अपनी खोपड़ी का इस्तेमाल किया और उसका सिर फट गया। दूसरा प्रश्न, मुन्ना कैसे पढ़ाई कर रहा था? तो मुन्ना रात को पढ़ाई करते वक्त सो गया था, इसीलिए मोहल्ले की लाइट चली जाने पर उसको पता नहीं चला। तो बाल दोस्तों, यहीं पर हमारी स्वाध्याय पोथी खत्म होती है। अस्तु।